Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में बात करेंगे जो आपका U I C UIICL की वैकेंसी आई है, that is United India Insurance Company Limited. तो इसमें जनरलिस्ट जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होते हैं उनकी वैकेंसी आई हुई है। और अगर आप बैंक पीओ और एओ में कंपैरिजन करोगे तो कहीं ना कहीं जो एओ का पॉइंट होता है वो हल्का सा भारी रहता है, बिकॉज सैलरी तो ऑलमोस्ट सेम होती है दोनों में। अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की बात करें या एसबीआई में जो पीओ होते हैं, बैंक में जो पीओ होते हैं, बेसिकली आईबीपीएस पीओ हो गया, एसबीआई पीओ हो गया, बट एओ में जो है आपका थोड़ा सा लाइफ, वर्क लाइफ बैलेंस थोड़ा सा आ, इतना हेक्टिक नहीं होता है एज़ कंपेयर टू पीओ, ठीक है। और लोकेशन भी आपको ठीक मिल जाती है, इसमें अर्बन एरियाज़ में ही जो है आपकी ज्वाइनिंग होगी। बट अगर हम पीओ की बात करें तो उसमें आपको दूर दराज के इलाकों में भी भेजा जा सकता है, ठीक है। तो अब ये जो वैकेंसी आई है इसमें क्या-क्या वैकेंसीज हैं, क्या सैलरीज हो, अ, क्या सैलरी है, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और जो भी चीज़ें हैं वो सारी एक बार देखते हैं। ये कल से जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो जाएँगे। अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो 250 है, जिसमें से ये वैकेंसी का ब्रेकअप आप देख ही सकते हो। 102 इसमें यूआर की वैकेंसीज हैं, 67, अ, ओबीसी की हैं, ट्वेंटी 24 आपकी ईडब्ल्यूएस की है, ठीक है। अ, अब एक बात इसमें आप याद रखिएगा कि ये जो वैकेंसीज है वो डब्ल्यूआर और आपका जो एसआर है, ठीक है, इन दो रीजन के लिए आउट हुई हैं, दैट इज वेस्टर्न रीजन और आपका सदर्न रीजन, ठीक है। और अगर हम UIICL की बात करें तो वेस्टर्न रीजन में आपका ये महाराष्ट्र के ऑफिसेस हो गए, ठीक है, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, उड़ीसा हो गया, आ, तो यहाँ पे जितने भी ये स्टेट्स हैं आपके वेस्टर्न रीजन में आ जाते हैं। आ, गुजरात हो गया, ठीक है, गुजरात, तो यहाँ पे जो है आपका वेस्टर्न रीजन हो गया। देन अगर हम सदर्न की बात करते हैं तो इसमें तमिलनाडु का पार्ट हो गया, केरला हो गया, तो यहाँ पे जो है आपकी पोस्टिंग आने की संभावना है अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेते हो तो, ठीक है। और ये अगेन स्केल 1 होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, आ, तो ये कहानी है, ठीक है। अगर हम और जोन्स की नहीं आई है, सिर्फ इन्हीं दो जोन की जो है ये वैकेंसी आई है, राइट। यहाँ कहीं पे आपको मेंशन भी दिखेगा। आ, हाँ, vacancies are substantially in western and southern zone of the country, ठीक है। तो आपकी जो भी पोस्टिंग होगी वहीं पे होगी और कोई ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है। मिनिमम पीरियड 5 साल, 5 साल तक तो आपका कोई ट्रांसफ़र होगा ही नहीं। No request for transfer to place of choice would be entertain during the set period, ठीक है, ये क्लियर है। अच्छा, अब आगे आते हैं। नाउ एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपका एलिजिबिलिटी यहाँ पे थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2023 से देखी जाएगी। एजुकेशनल बाकी के सारे क्राइटेरियाज तो सेम ही हैं, सारे के सारे गवर्नमेंट जॉब एप्लीकेशंस में जो भी होते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे तो आपका आ, या सिंपल ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। The minimum educational qualification required is degree with sixty percentage marks, ठीक है, यानी साठ परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए, ठीक। आ, यानी कि ten plus two plus three का जो फॉर्मेट होता है यूजीसी के या ए आई सी टी के द्वारा जो भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट है उनमें से आपने ये ग्रेजुएशन की हो, ठीक। ग्रेजुएशन के अलावा अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की है उसमें भी अगर आपके सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स हैं तब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन भी चलेगी। हम्म, ठीक है। अब ये देखो जिन बच्चों ने यहाँ पे क्या किया है, फाइनल एग्जामिनेशन तो दे दिया है बट उनका रिजल्ट बाद में आना है तो वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। याद रखिएगा आपका रिजल्ट यहाँ पे इकतीस बारह दो हज़ार तेईस से पहले पहले आ जाना चाहिए, ठीक है। ये नहीं चलेगा कि आपने इसके पहले एग्जाम दे दिया ग्रेजुएशन का, आप बोलो कि इसके बाद रिजल्ट आ जाएगा मेरा, वो यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। एज जो है आपकी again thirty first of December twenty twenty three तक ट्वेंटी वन से थर्टी ईयर्स की हो जानी चाहिए, ठीक है। यानी कि आप इस एज ग्रुप के बीच में लाई करने चाहिए। आपको एक एक नाइनटीन नाइन्टी फोर से पहले पैदा नहीं होना है और दो हज़ार दो के बाद, इकतीस बारह दो हज़ार दो that is, ठीक है। तो ये कहानी है। नाउ अब यहाँ पे हम आते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न पे आते हैं सीधे, है ना। तो एक बार मैं आपको एग्जाम पैटर्न पे लेके चलता हूँ। सबसे अच्छी बात यह है कि आपका इसमें सिर्फ एक एग्जाम होना है, उसके बाद में इंटरव्यू होगा, एग्जाम प्लस इंटरव्यू, और आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। कोई इसमें प्री या मेंस वाला सिस्टम नहीं है, तो थोड़ा सा जल्दी जो है ये recruitment की प्रोसेस होने की संभावना है। अच्छा, ये एप्लीकेशन फ़ीस देखोगे तो थाउजेंड रुपीज़ है सारे कैंडिडेट्स के लिए, आ, जो आपके आ, यानी कि जो भी जनरल कैंडिडेट्स हैं, जनरल हो गई, you are category या ओबीसी, इनको छोड़ करके बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे टू फिफ्टी प्लस जीएसटी जो भी होगा, ये भी थाउजेंड प्लस जीएसटी है। इंपॉर्टेंट डेट्स, कल से आपका एग्जामिनेशन की जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की last date twenty third of January है और इसका एग्जामिनेशन होने की जो पॉसिबिलिटी है वो आपके लास्ट वीक ऑफ मार्च में पॉसिबल है, ठीक है, लास्ट वीक ऑफ मार्च। अच्छा, ये इस बार आप देखो कि तीन इंश्योरेंस एग्जाम की आपकी एक साथ नोटिफिकेशन अभी चल रही है। एक तो आपका एन आई सी एल की वैकेंसी आई हुई है, वो भी अच्छी है, बट एन आई सी एल के टू बी ऑनेस्ट ये संभावना है कि एन आई सी एल कुछ टाइम में मर्ज हो जाए, तो ये हो सकता है ऐसा, है ना। N I C L, U I C L और आपका एक और है, आ, दो और हैं बेसिकली, इनको मतलब हो सकता है ऐसी पॉसिबिलिटी है कि इसको मर्ज कर दें, जी आई सी के साथ N I C, N I C L को कर दें, तो पॉसिबिलिटी है ऐसी, राइट। इसके अलावा आपका एन जी आई सी की भी, जी आई सी ए एम की भी वैकेंसी आई हुई है और अब आपका ये UIICL की भी वैकेंसी आ गई है। ये मैं स्केल वन की बात कर रहा हूँ। अगेन आप असिस्टेंट में देखोगे तो UIICL के असिस्टेंट की भी वैकेंसी आई है, ठीक है, ये कहानी है। तो I guess February में आपका ये UIICL assistant का एग्जाम होना है, मार्च में आपका हो जाएगा जी आई सी का एग्जाम और मार्च के लास्ट वीक में आपका हो जाएगा इसका आ, क्या बोलते हैं अपना ये UIICL grade one का जो, जो स्केल वन होता है, ठीक है, that is AO. तो अब आगे आते हैं।
एक सेकंड, ये जो हम मार्च की बात कर रहे हैं ना, सॉरी, ये जो लास्ट वीक में मार्च में होना है वो आपका एन आई सी एल है, राइट। ये देखो इतनी सारी इंश्योरेंस की वैकेंसी आती है ना, यही पंगा पड़ता है। और यहाँ पे जो UIIC है ये फैब के फर्स्ट वीक में तो आपका होना है असिस्टेंट का एग्जाम, और फैब के लास्ट वीक तक आपका होगा UIIC के AO का एग्जाम, दैट इज स्केल वन, ठीक है। तो ये देखिएगा आपका जो भी यहाँ पे कैलेंडर है उसमें ये एक एग्जाम भी आप ऐड कर सकते हो। और फिर आगे आते हैं हम सिलेक्शन प्रोसीजर, राइट। तो इसमें आपका रीजनिंग होगा 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज होगा 40 questions 40 marks, quantitative aptitude 50 question 50 marks, general awareness जो कि इसमें आपका फाइनेंशियल सेक्टर को लेके इंश्योरेंस को लेकर के काफ़ी क्वेश्चंस होंगे इसमें, प्लस में करंट अफेयर, ठीक है, इतना ही आता है। और आप फोकस करोगे करंट अफेयर जो कि रिलेटेड है इंश्योरेंस सेक्टर से, आरबीआई वगैरह से रिलेटेड न्यूज़ है, बैंकिंग से रिलेटेड न्यूज़ होगी, तो वो क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, है ना। 40 question 40 marks. Again computer literacy is 20 question 20 marks. पूरा 200 क्वेश्चन का आपका पेपर होगा, 200 मार्क्स का, टोटल दो घंटे का यहाँ पे टाइम मिलेगा। अगर आप एग्जाम किस तरीके का आता है तो ये आरआरबी पीओ के लेवल का आता है। अगर आप आईबीपीएस पीओ की बात करो तो इस बार का आईबीपीएस पीओ तो थोड़ा सा भारी आया था, है ना, तो उससे मतलब उसके आसपास का लेवल की तैयारी आप करके चल सकते हो, तो आपका इसमें ठीक ठाक जो है एग्जाम हो जाएगा। एंड uh, बस इसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। इंटरव्यू में और इसके मार्क्स का रेशियो मिला करके आपकी बनेगी फाइनल मेरिट लिस्ट और इसके बेसिस पे होगा आपका सिलेक्शन, ठीक है। ये पूरी कहानी है। ये रहा आपका इंटरव्यू का सिनेरियो। जो भी आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन में बच्चे थ्री टाइम्स यानी कि वन इस टू थ्री के रेशियो में बुलाया जाएगा, एक वैकेंसी पे तीन बच्चे। तो इस बेसिस पे जो है आपके आ, आ, मतलब जो भी क्वालिफाई करेंगे ऑब्जेक्टिव टेस्ट को उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और फिर आपको इंटरव्यू के लिए जो थर्ड एसी कंपार्टमेंट का फेयर होता है वो सब मिलेगा। और इसके अलावा क्या है, हम्म, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं वो इंटरव्यू के टाइम पे ही आपके देखे जाते हैं। अगर आप कोई डॉक्यूमेंट आपका मैच नहीं करेगा, लेके नहीं जाओगे, तो पॉसिबल है कि आपको इंटरव्यू देने में काफ़ी दिक्कत है, है ना। जो जैसे कई बच्चे होते हैं गवर्नमेंट जॉब में है, एनओसी वगैरह लेकर के जाइएगा, तो ये चीज़ें हैं। एंड uh, बस आई गेस जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दी हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप यहाँ पे क्वेश्चन डाल सकते हो। ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर हो गए, ठीक है, कि एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पड़ेगा, कौन से स्टेट में किस जगह, तो ये भी आप देख सकते हो। नोटिफिकेशन मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, PANACEA EDU सर्च करिएगा, PANACEA डैश एडू है ना, एट द रेट डाल के, तो आपको PANACEA फॉर COMPETITIVE EXAMINATIONS करके चैनल मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख सकते हो, या ऑफिशियल साइट से ही देख लो तो ज़्यादा बेटर है ना। तो ये पूरी कहानी है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में छोड़ देना। So thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.